गया के कूँछ थाने के सिंदुवारी गाउं में हुए गोलिकांड ने नितीज सरकार के सुशासन के दावों की पोल खोल कर रख दी है 6 मई को सिंदुवारी गाउं में अपराधियों ने अंदादुंद गोली बारी की थी इस गोली बारी की चपेट में आकर उदैशर्मा नाम के शक्स की मौत हो गई थी वहीं गिरजेश कुमार कौशिक नाम के शक्स की इराज की दौरान मौत हो गई थी इस गोली बारी में घायल हुए तीन लोगों का इलार पटना के PMCH में कराय जा रहा है चोतरफा बढ़ते दबाव के बीच सरकार ने इस मामले की जांच के लिए SIT का गठन किया है सिंदुवारी गाउं में हुए गोली कांड के साज़िश बहुत पहले ही तैयार कर ली गई थी हले ही सिंदुवारी गाउं में 6 मई 2020 को गोली कांड हुआ हो लेकिन उसकी पटकर था जून 2019 में ही तैयार हो गई थी 2019 के जून महीने में संदुवारी गाउं में यग्य हुआ था यग्य के दौरान दो पक्षों में आपसे विवाद हो गया था विवाद के बाद कोच थाने में मामला भी दर्ज कराया गया था इस विवाद के नतीजे में सिंदुवारी गोलिकांड को अंजाम दिया गया 2019 में हुए इस विवाद के बाद दोनों पक्षों में हुए विवाद के बाद भी छिटपुट जड़प होती रहती थी इसी विवाद को लेकर पिछले दिनों गाओं के पंखे के दुकान पर एक बार फिर दोनों पक्षों में मार पीट हुई थी इसके बाद मामले ने हिंसक रूप ले लिया और 6 मई को सिंदुवारी गाओं में जमकर गोलिबारी हुई इस गोलिबारी में दो बेगोना लोगों की मौके पर ही मौत हो गई वहीं ग्रामिडों ने इस गोलिकांड के लिए राकेश यादव, विमल यादव और राम बालक यादव पर हत्या का आरोप लगाया वहीं एक पेड़त ग्रामिड ने पुलस पर निश्पक्ष कार्रिवाई नहीं करने का भी आरोप लगाया है लेडिज के लिए क्या थे बैंक से पाइसा निकलवा के फिर उसके बाद सब कहें कि छोड़ दो तब एक भाईया थे तो सीमिट दुकान पर गए तो सब उतावला हो गया और इस विधर से गया समझाने के लिए उस गोली चलाने लगी और एक घंटा पहले तो थाना को खब अबर कर दिये गए थे लेकिन थाना भी पाइसा लेकर रहता है सुता हुआ रकेश जादो बीमल जादो अंबालक जादो समाजिय किया पर आदी एक तरह से हर समय उतावला मन बढ़ बहुत है हर समय उतावला पर रहता है वहीं एक पीड़त ग्रामेड ने पुलस पर निश में हुआ था हमरा मुख्या था से माला पर नहां दिये स्वामिजी और उसके बाद ही लोग लाठी निकाला हमको तो ऐसा मार मारा की लगा कि अभी मन्नू के जैसे अश्य घर करके चोब बगली समा रहा था हम भागे वहां से ठीक्या उड़ा चांप करके उसके बाद माथा कांड के बाद सियासी सरगर्मी तेज हो गई है भारतिय सब लोग पार्टी के रास्ट्र अध्यक्ष अरुन कुमार ने गाउं के पीडित लोगों से मुलकात की और उन्हें सांत बना दी कुमार ने नितीश सरकार पर गुंडों को संरक्षन देने का हरोप लगाया अरुन क कुमार ने मृतक और घायल के परजनों को मुआफ़जा देनी की मांग की है उन्होंने गोलिकांड में घायल लोगों को मुफ्त इलाज मुहया करानी की मांग सरकार से की अरुन कुमार ने कहा कि भारतिय सब लोग पार्टी पीडितों को इंसाफ दिलाने की पूरी कोशश क सब्सक्राइब के नौजवानों ने दिख लाया कि वो पूरा प्रशासन उसको लेकर के बैठा हुआ है चाह पी रहा हुआ है यहां इतनी बड़ी दुर घटना हुई है मातमी चाहा हुआ है और वो आनंद ले रहा है और घटना के समय दीन में घटना हुई है अवाज राइफल से हत्या हुई है उस राइफल यह अपराधियों को बचाने के लिए ही राइफल की बरामगी नहीं हो रही है इसलिए एसाइटी का गठन करें जो हम लोगों का मांग है और और यह जितने सत्ता के गुलाम में अराजक तत्तों को सरक्षन देते हैं हप्त्या कराते हैं और इस तरह के इस तरह के से पुलिस सहमी हुई है जो आदमी जहानाबाद में आज यहां डीएसपी है जहानाबाद में कल इंस्पेक्टर हुआ बहादूर आदमी परफॉर्मेंस यहां हिजडा बना हुआ है तो कह ही न कहीं सरकार का सरक्षन है कि ऐसे गुर्णों को मच्छो ऐसे ही यहां सारा फॉर्स लगा हुआ है और यह पूरी दुर्घटना का पूरे बिहार में हम लोग ले चलेंगे और लडाई लड़ेंगे यह हम लोग समझे गया है कि चुड़ी पाहन के बैठने वाले हैं क्या यह दुर्भगे पूर्ण घटना है और यह नरसंगार है हम 20-20 लाख रुपएया सरकार इमेजियेट इनलों को मृत परिवार को और 5-5 लाख रुपएया इलाज के लिए बलड तक सरकार नहीं दे रही है पीम सीच में इलाज चादा है रोज बड़ी बड़ी घोसना हो रह रहे हैं चार्ज कर रहे हैं सरकार के सरक्षन में यह क्राइम कराया गया है वहीं मामले को तूल पकरता देख पुलिस भी सकरिया हो गई बता रहा है कि सुभाई 11 बजे जो है एक पक्ष के लड़कों त्वारा दूसरे पक्ष के लड़की कुटाई कर दी गए थी उन गटना काउन पिटा भी यह नहीं पता चल पाया है लेकिन एक पक्ष का या आरूप है कि दूसरे पक्ष के लोगों ने पिटाई गए फिर यहा प्राम बताए गया है उसमें से तिल्हाल दो लोगों की गिरफ्तारी हो गई है आने लोगों की गिरफ्तारी के लिए जो प्रतेकारी पुली सन मुंडल है तो उसके सभी थानत दिक्ष को लगाया गया है और सीगरी हम लोग 24 गंचे के अंदर सभी जो अवीट है उनकी गिर पक्ष जांच कर हत्यारों को सक्त से सक्त सजा दिलानी चाहिए साथी मृतक और घायलों के परिजनों को ओचित मुआवजा मुहया कराना चाहिए पंजाब के इसरी के लिए गया से अजीत कुमार की रिपोर्ट